Hello everyone, today our subject is general knowledge. So बच्चों हम स्टार्ट करते हैं chapter number nine sun moon stars and earth okay so बच्चों आपको पता ही होगा कि सन सन मून स्टार और अर्थ के बारे में, ठीक है? सन कहाँ होता है? स्काई में। और वो कब मतलब कब दिखता है हमें सन? मॉर्निंग में। देन मून मून भी स्काई में होता है। वो कब दिखता है हमें? नाइट में। स्टार ऑल्सो नाइट में दिखते हैं हमें। और अर्थ अर्थ मतलब अर्थ में तो हम सब रहते हैं, ठीक है? अर्थ मतलब पृथ्वी, ठीक है? सो हम उनके बारे में जानते हैं, ठीक है? Now start. We see the sun, the moon and the stars in the sky. क्या लिखा है? सन, मून और स्टार्स हमें स्काई में दिखते हैं। They are very far from the earth. वो बहुत दूर है अर्थ से, ठीक है? Then filling the blanks with suitable words. क्या लिखा है? जो प्रॉपर वर्ड हो ना वो यहाँ पर हमें लिखना है खाली जगह में। देख लेते हैं कौन से कौन से वर्ड्स हमें दिए हैं। यहाँ पर हमें वर्ड्स दिए, ठीक है? वो वर्ड्स में से जो प्रॉपर आंसर हो ना वो हमें लिखना है खाली जगह में, ठीक है बच्चों? First, sun is a, so हमें यहाँ पर ऑप्शन देखने हैं। सन वो क्या है? So sun is a star, ठीक है? सन भी एक स्टार है। सो हम यहाँ पर लिखेंगे S T A R star. Sun is a star, it has light of its own. वो खुद की मतलब वो कैसा होता है, सॉरी सन कैसा होता है, एकदम ब्राइट होता है, ठीक है? इसलिए लिखा है उसके ओवन ही वो मतलब खुद ही, अपने नहीं बोलते हैं कि सन वो गोला है, आग का गोला है, ऐसा बोलते हैं ना हम। सो बस यहाँ पर यही लिखा है, it has a light of its own. वो खुद ही उजलता, मतलब खुद ही ब्राइट होता है ऐसा, ठीक है? देन सेकेंड, सेकेंड क्या है? Dash is not a star, it does not have light of its own. क्या लिखा है कि वो स्टार नहीं है, ठीक है, और वो ब्राइट भी नहीं होता है। सो मून जो है वो स्टार नहीं होता है, ठीक है। So our answer is moon. Then third one, stars look so small because they are very dash from us, ठीक है। Star look so small, star look so small because they are very dash from us.
क्या आएगा? फार। वो हमसे दूर होता है ना, so answer far. Then fourth one, dash bring rain. ठीक है, सो बारिश कौन लाता है? बादल लाते हैं ना, so our answer is clouds. Okay, then fifth one, fifth one क्या है? More than half of the earth is covered by dash and the remaining part by dash. So our answer is more than half of the earth is covered by water. Water हमारा, हमारी जो पृथ्वी है ना बच्चों, वो आधे से ऊपर पूरी पानी से मतलब भरी हुई है, ठीक है। And remaining by part by land. Okay, then six, flat land is known as dash and high land as dash dash. Okay, so flat land is known as plains. Okay, and hills, pahadi. Okay, then seventh one, some very high hills are known as mountain. Easy uh, answer. Okay, I am seen after rains. I have seven colors. I am known as rainbow. बारिश के बाद सेवन कलर में दिखता है ना हमें, सो उसे हम क्या कहते हैं? रेनबो। ओके, सो बच्चों आपको अच्छे से यहाँ पर वर्ड देखने हैं और मैंने कौन सा आंसर कौन से सेंटेंस में लिखा है वो अच्छे से ध्यान रखकर फिर आपको लिखना है, ठीक है बच्चों। सो आज का होमवर्क ये है आपका, ठीक है। Thank you.